हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे Arithmetic Progression के important question class tenth CBSE। Question number one is if a की power n plus one plus b की power n plus one divided by a की पावर n plus b की power n is the A M between a and b, then find the value of n। तो ए एम क्या है यहाँ पर? Arithmetic mean. गिवन क्या है हमारे पास, वो चीज लिखेंगे सबसे पहले हम। गिवन ए की power n plus one plus b की power n plus one divided by a की पावर n plus b की power n is the A M between a and b, is the A M between a and b. ठीक है, अब देखो हम Arithmetic Mean कैसे फाइंड करेंगे ए एंड बी के बीच में, तो क्या लिखेंगे, we know that A M, A M stand for arithmetic mean between a and b is equal to, formula क्या होता है मीन फाइंड करने का हमारे पास, sum of observation divided by total number of observation. तो कितने नंबर्स हैं हमारे पास, two number A and B, तो a plus b divided by two, ये चीज आएगी हमारे पास। ठीक है, और इस चीज को हम कैसे लिख सकते हैं, देखो देयरफॉर ए की power n plus one plus b की power n plus one divided by a की पावर n plus b की power n is equal to is the A M between a and b, तो ये चीज लिख सकते हैं हम। ठीक है, arithmetic between a and b, तो a plus b divided by two. अब कैसे सॉल्व करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे इस कंप्लीट टर्म को, टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ए की power n plus one plus b की पावर n plus one इस चीज को। ठीक है, is equal to A plus B, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे इस वाली टर्म को, ए की पावर n plus B की पावर n को। ठीक है, अब सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, टू ए की power n plus one plus two b की power n plus one is equal to A के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ए की पावर n plus B की पावर n को, then B से मल्टीप्लाई करेंगे ए की पावर n plus B की पावर n को, तो ए इंटू ए की पावर n plus B की power n into plus B, इससे मल्टीप्लाई करेंगे ए की पावर n plus B की पावर n को।
तो कितना आ जाएगा हमारे पास? टू ए की power n plus one plus two b की power n plus one is equal to a से मल्टीप्लाई करेंगे ए इंटू ए की पावर एन, तो ए ए की power n plus a b की power n plus b a की पावर एन प्लस बी की बी और बी की पावर एन, ये चीज आएगी हमारे पास। ठीक है, अब देखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, टू की टू ए की power n plus one plus two b की power n plus one is equal to a और ए की पावर एन, तो यहाँ पर ए की पावर कितनी है, वन। यहाँ पे हम आइडेंटिटी यूज करेंगे, कौन सी, देखो बेस क्या है हमारे पास सेम और पावर क्या है डिफरेंट, यहाँ ए की पावर वन ऐसे भी लिख सकते हैं हम। ठीक है, अगर बेस हमारे पास सेम हो पावर डिफरेंट हो तो पावर्स को हम क्या कर लेते हैं ऐड। कौन सी आइडेंटिटी यूज होगी, ए की पावर एन इंटू ए की पावर एम, तो ए की power n plus m. Power and exponential में पढ़ा था आपने छोटी क्लासेस में। ठीक है, तो कितना आ जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं देखो ए की power n plus one plus a b की power n plus b a की power n plus b into b की पावर एन। तो सेम यहाँ पर भी हम बी की पावर वन और बी की पावर एन, तो बेस सेम है पावर डिफरेंट है, पावर्स क्या हो जाएंगी ऐड, तो बी की power n plus one, n plus one या वन प्लस एन ऐसे भी लिख सकते हो आप। ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या है टू ए की पावर एन प्लस वन और यहाँ पर क्या आया हमारे पास ए की पावर एन प्लस वन, तो इस टर्म को हम यहाँ पर ले आएंगे। ठीक है, तो टू ए की पावर एन प्लस वन, जब ए की power n plus one left hand side लाएंगे माइनस का बन जाएगा ए की पावर एन प्लस वन। ठीक है, प्लस टू बी की पावर एन प्लस वन, तो यहाँ पर देखो बी एन बी की पावर एन प्लस वन, इसको लेफ्ट हैंड साइड लाएंगे माइनस का बन जाएगा बी की power n plus one is equal to, अब राइट हैंड साइड क्या रहा हमारे पास रिमेनिंग ए बी की power n plus b a की पावर एन, ये चीज रिमेनिंग रही। ठीक है, तो देखो टू ए की power n plus one minus a की पावर एन प्लस वन, तो कितना आएगा हमारे पास ए की power n plus one. Same इसी तरह यहां पर क्या आएगा टू बी की power n plus one b की power n plus one, subtract करेंगे तो प्लस बी की पावर एन प्लस वन, ये चीज आएगी हमारे पास। ठीक है, अब यहां पर क्या आया ए बी की power n plus b a की पावर एन, ये चीज आई हमारे पास। अब क्या करेंगे यहां पर ए ए वाली टर्म को एक साथ लिखेंगे, तो ए की पावर एन प्लस वन, यहां से ये वाली टर्म हम यहां पर ले आएंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो माइनस का बी ए की पावर एन, ये चीज बन जाएगी। ठीक है, is equal to ए बी की पावर एन और बी की पावर एन प्लस वन को यहाँ पर ले आएँगे हम तो ये माइनस का बन जाएगा। माइनस बी की पावर एन प्लस वन ये चीज़ आई हमारे पास, ठीक है? तो यहाँ से देखो हम क्या चीज़ कॉमन ले सकते हैं। ए की पावर एन प्लस वन इसको हम कैसे लिख सकते हैं? ए की पावर एन प्लस वन को हम लिख सकते हैं ए की पावर एन डॉट ए की पावर वन ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है? तो क्या लिखेंगे इसको? ए की power n dot A minus B A की power n is equal to A B की पावर एन और बी की पावर एन प्लस वन इसको हम कैसे लिख सकते हैं? बी की power n plus one is equal to B की पावर एन डॉट बी ठीक है? तो माइनस बी की पावर एन डॉट बी ऐसे भी लिख सकते हैं इसको। अब यहाँ से हम कॉमन क्या ले सकते हैं? ए की पावर एन यहाँ पर भी है, यहाँ भी है तो ए की पावर एन हम कॉमन ले लेंगे। ब्रैकेट में कितना आएगा? ए माइनस बी ये चीज़ आई। Is equal to same right hand side से हम कॉमन क्या ले सकते हैं? बी की पावर एन ये चीज़ कॉमन ले लेंगे, ब्रैकेट में आएगा ए माइनस बी अब देखो ए माइनस बी से A minus B cancel out हो जाएगा। इस चीज़ को हम इसके अपॉन में लेके जाएँगे। ए की पावर एन ठीक है, और बी की पावर एन को इसके नीचे लेके आएँगे हम। तो बी की power n is equal to A minus B upon A minus B आपस में क्या हो गया? कैंसल आउट तो कितना आया? वन ठीक है, क्या लिख सकते हैं हम? ए की पावर एन अपॉन बी की power n is equal to one तो इसका क्या मतलब हुआ? A upon B whole power n is equal to one ठीक है, ये चीज़ आई। और इसको हम कैसे लिख सकते हैं? देखो, वन है तो वन की पावर ज़ीरो मतलब ए अपॉन बी इसकी power zero anything power zero is equal to one यही चीज़ आंसर होता है हमारे पास वन की पावर ज़ीरो तो वन ए अपॉन बी की power zero is equal to one किसी भी चीज़ की पावर अगर ज़ीरो है तो आंसर हमारे पास कितना आता है? वन ठीक है तो इसको ऐसे भी कंपैरिजन कर सकते हैं हम। दोनों साइड देखो बेस क्या हो गए? बराबर। और एन है तो इक्वल टू ज़ीरो पावर्स को क्या किया? कंपैरिजन ठीक है तो therefore n is equal to zero ठीक है, ये चीज़ आई हमारे पास ए अपॉन बी की power n is equal to A upon B की पावर ज़ीरो ठीक है therefore n is equal to zero तो ये आपके पास आंसर आ गया। क्वेश्चन में आपको यही चीज़ फाइंड करनी थी। Then find the value of n ठीक है तो इस तरह से आप इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करोगे।
Question number two is Jaspal Singh repays his total loan of rupees one lakh eighteen thousand by paying every month starting with the first installment of rupees thousand. If he increases the installment by rupees hundred every month, what amount will be paid him in the 30th installment? What amount of loan does he still to pay after the 30th installment? देखो जसपाल सिंह ने क्या किया था, तो लोन पे किया वन लाख एटीन थाउजेंड, ठीक है, और एवरी मंथ फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कितनी दी थी, रुपीज थाउजेंड, ठीक है, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट पे किया rupees thousand. If he increase the instalment of rupees hundred every month, thousand rupees दिया, उसके बाद जितने भी मंथ आए हर एक मंथ उसने हंड्रेड हंड्रेड रुपीज इंक्रीज किया, ठीक है। तो ये क्या है, एपी का क्वेश्चन है। एपी में क्या करते हैं हम, एक फर्स्ट टर्म आती है हमारे पास, ठीक है, फिर डी क्या होता है, कॉमन डिफरेंस। तो यहाँ पर हमारे पास एपी क्या बनेगी, एपी बनेगी हमारे पास फर्स्ट इंस्टॉलमेंट कितनी है, थाउजेंड रुपीज, ठीक है, then उसमें हंड्रेड रुपीज ऐड करेंगे तो कितना आएगा, इलेवन हंड्रेड, फिर इलेवन ऐड करेंगे ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है, ऐसे ऐसे एपी बनती जाएगी हमारे पास। तो यहाँ से हमारे पास ए वन, ए क्या है, फर्स्ट टर्म, ठीक है, ए को क्या लिख सकते हैं हम, फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म कितनी आई हमारे पास, रुपीज थाउजेंड, ये चीज आई, ठीक है। और डी, डी से हम डिनोट करते हैं कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस कितना आया, हंड्रेड रुपीज, रुपीज हंड्रेड, ये चीज आई हमारे पास, ठीक है। अब थर्टियथ इंस्टॉलमेंट पे किया तो थर्टियथ कि, कितने पे, कितने रुपीज पे किए, तो ए थर्टियथ। अब देखो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी है, थर्टी, तो क्या लिख सकते हैं, ए प्लस एन की वैल्यू पुट करेंगे thirty minus one into D, तो कितना आ जाएगा ये, ए प्लस थर्टी से वन लेस करेंगे ट्वेंटी नाइन, तो ट्वेंटी नाइन डी, ठीक है। अब वैल्यूज पुट कर देंगे तो A thirty is equal to A की वैल्यू कितनी है हमारे पास, thousand plus twenty nine into D, D की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड, ठीक है। तो A thirty is equal to thousand plus twenty nine into hundred, तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड, दोनों को ऐड करेंगे कितना आएगा हमारे पास, रुपीज थर्टी नाइन हंड्रेड। किसकी वैल्यू आई है, ए थर्टी की, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, therefore A thirty is equal to rupees thirty nine hundred.
ठीक है, ये वैल्यू आई हमारे पास ए थर्टी ए थर्टी की वैल्यू आई हमारे पास रुपीज थर्टी नाइन हंड्रेड ठीक है, अब हम sum of thirtieth term find करेंगे तो क्या लिखेंगे? Sum of thirtieth term is equal to S N का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास? S N is equal to N upon two bracket में ए प्लस एल ठीक है, या फिर आप ए प्लस ए एन भी लिख सकते हो। तो वैल्यूज पुट करेंगे। एस एन एन की वैल्यू कितनी है हमारे पास? थर्टी तो S thirty is equal to N N की वैल्यू है थर्टी अपॉन टू ब्रैकेट में आएगा ए ए की वैल्यू है हमारे पास थाउज़ेंड प्लस एल एल की वैल्यू कितनी आई? ए थर्टीएथ ये आया हमारे पास थर्टी नाइन हंड्रेड ठीक है? तो क्या लिखेंगे हम? S thirty is equal to two से थर्टी को डिवाइड करेंगे, कितना आएगा? फिफ्टीन तो fifteen into thousand plus thirty nine hundred add करेंगे, कितना आता है? फोर्टी नाइन हंड्रेड ठीक है? और fifteen into forty nine hundred करेंगे मल्टीप्लाई तब कितना आएगा हमारे पास? Seventy three thousand five hundred ठीक है? तो therefore S thirty is equal to rupees seventy three thousand five hundred ये चीज़ आई हमारे पास। ठीक है? थर्टियथ इंस्टॉलमेंट में कितना पे किया? Seventy three thousand five hundred तो क्या लिख सकते हैं हम? Therefore the total amount the total amount of loan repaid is equal to rupees seventy three thousand five hundred ठीक है, ये चीज़ आ जाएगी हमारे पास। अब देखो टोटल लोन कितना था? Jaspal Singh repays his total loan of rupees one lakh eighteen thousand by paying every month starting with the first instalment ठीक है तो क्या लिखेंगे हम? फाइंड क्या करना था हमें क्वेश्चन में? What amount of the loan does he still to pay after the thirtieth instalment thirty instalment pay करने के बाद, देने के बाद उसने कितना टोटल अमाउंट पे किया? और, ठीक है तो ये चीज़ हमें फाइंड करनी थी तो क्या लिखेंगे हम? यहाँ पर आएगा देखो हमारे पास therefore amount amount of loan still to be paid is equal to क्या आएगा? Amount of total loan minus amount of loan repaid.
repaid, ठीक है, या रीपे भी लिख सकते हो। तो कितना आएगा हमारे पास, देखो amount of loan still to be paid. अब अमाउंट कितना था, one lakh rupees one lakh eighteen thousand minus rupees amount of loan repaid कितना आया हमारे पास, seventy three thousand five hundred. ठीक है, तो वन लाख एटीन थाउजेंड से सब्ट्रैक्ट करेंगे हम seventy three thousand five hundred, कितना आएगा हमारे पास, forty four thousand five hundred. ठीक है, ये चीज आएगी। तो लास्ट में क्या लिखेंगे, thus the total amount, the total amount of loan repaid is equal to rupees forty four thousand five hundred. ये आपके पास आंसर आ जाएगा। ठीक है students, question number third is the sum of the first P comma Q and R terms of an AP are A B C respectively. Show that A upon P bracket में Q minus R plus B upon Q bracket start R minus P plus C upon R bracket start P minus Q is equal to zero. ये चीज हमें प्रूव करनी है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन में गिवन क्या है हमारे पास, the sum of the first P Q and R terms of an AP. एक एपी गिवन है और एपी में कितनी चीजें हैं हमारे पास, थ्री टर्म्स हैं, ए बी एंड सी। ठीक है, तो ए किसके इक्वल आएगा, sum of first P, and B किसके इक्वल आएगा, सम ऑफ क्यू के इक्वल, देन सी किसके इक्वल आएगा, सम ऑफ आर के इक्वल। ठीक है, ये चीज हमें क्वेश्चन में गिवन है। अब देखो एपी में हमारे पास फर्स्ट टर्म हम क्या एज्यूम करते हैं, ए। ठीक है, और कॉमन डिफरेंस को किससे डिनोट करते हैं, डी से। ठीक है, अब हम स्मॉल ए नहीं लेंगे, यहाँ पर कैपिटल ए लेंगे। ठीक है, स्मॉल ए से आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो क्या लिखेंगे सबसे पहले, let capital A be the first term and capital D be the common difference, common difference of the given AP. ठीक है, ये चीज हमने एज्यूम की। देन अब हमारे पास फर्स्ट टर्म ए क्या आएगा, A is equal to, A किसके इक्वल है, the sum of the first P, ये चीज है। तो क्या लिखेंगे हम, सम ऑफ पी टर्म्स, इसके इक्वल है। ठीक है, और सम ऑफ एनथ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, फॉर्मूला होता है हमारे पास n upon two S N का formula S N is equal to N upon two bracket में two A plus N minus one into D. अब यहाँ पर एनथ टर्म नहीं, यहाँ पर पीएथ टर्म है, तो एन की वैल्यू कितनी पुट करेंगे, पी। तो क्या लिख सकते हैं हम इसको, देखो A is equal to P upon two, ठीक है, एन की जगह मैंने पी पुट किया, into two A plus P minus one into D, ये चीज आएगी। और टू ए, तो ए की जगह हम कैपिटल ए लिखेंगे फर्स्ट टर्म, ठीक है, ये चीज आई। अब पी अपॉन टू को हम लेफ्ट हैंड साइड लेकर आएँगे, तो देखो टू से ए को मल्टीप्लाई होगा और पी अपॉन में आ जाएगा, तो हम इस चीज को क्या लिख सकते हैं, two A upon P is equal to bracket में आएगा two capital A plus P minus one into D, ठीक है, ये चीज आई, इक्वेशन नंबर वन दे देंगे इसको। अब इसी तरह सेम हम सेकंड टर्म के लिए लिखेंगे, तो बी क्या आएगा हमारे पास, B is equal to sum of Q terms, ठीक है, ये चीज आएगी। अगेन फॉर्मूला पुट करेंगे, B is equal to P, N की जगह क्या आएगा क्यू, तो क्यू अपॉन टू ब्रैकेट में आएगा टू ए, तो two capital A plus Q minus one into D. Again Q upon two को हम लेफ्ट हैंड साइड लेकर आएँगे तो टू से क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा बी को और क्यू अपॉन में आ जाएगा, तो क्या लिख सकते हैं हम इसको, two B upon Q is equal to bracket start two A plus Q minus one into capital D. Equation number two दे देंगे इसको, ठीक है। सेम थर्ड टर्म, तो सी क्या है हमारे पास, C is equal to sum of R terms, ठीक है, तो सी इज इक्वल टू कितना आएगा हमारे पास, आर अपॉन टू ब्रैकेट में two A plus R minus one into capital D. तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, two C upon R is equal to bracket में आएगा हमारे पास two A plus R minus one into capital D. Equation number third, ये चीज आ गई हमारे पास। अब देखो हमें प्रूव क्या करना था, ए अपॉन पी ब्रैकेट में Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q is equal to zero, ये चीज हमें शो करनी है, ठीक है। तो हम इन दो तीनों इक्वेशंस को आपस में ऐड करेंगे, ठीक है, ऐड भी करेंगे और तीनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, देखो इक्वेशन वन को हम मल्टीप्लाई करेंगे क्यू माइनस आर से, ठीक है, इक्वेशन टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे आर माइनस पी से और इक्वेशन थर्ड को हम मल्टीप्लाई करेंगे पी माइनस क्यू से, both side, left hand side भी राइट हैंड साइड भी, ठीक है। तो ये स्टेप मैं एक साथ कर रही हूं, ठीक है, both side multiply and adding करेंगे। तो क्या लिखेंगे हम, देखो तो क्या करेंगे देखो, मल्टीप्लाई करेंगे, लिखेंगे यहाँ पर मल्टीप्लाइंग बोथ या मल्टीप्लाइंग बोथ साइड या multiplying equation one two and three by first equation को मल्टीप्लाई करेंगे Q minus are के साथ, Q minus R comma R minus P and P minus Q, ठीक है, respectively, respectively and adding we get, adding we get, ठीक है। देखो पहले हम मल्टीप्लाई करते हैं एंड एडिंग, ऐड भी बोथ साइड करेंगे और मल्टीप्लाइंग भी करेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन में लेफ्ट हैंड साइड क्या है देखो हमारे पास यहाँ पर है टू ए अपॉन पी, तो क्या लिखेंगे हम यहाँ पर, क्या आएगा टू ए अपॉन पी और ब्रैकेट मल्टीप्लाई करेंगे हम फर्स्ट इक्वेशन को क्यू माइनस आर के साथ, क्यू माइनस आर ये चीज आएगी, प्लस सेकेंड इक्वेशन में क्या था left hand side two B upon Q और इसको मल्टीप्लाई करेंगे आर माइनस पी के साथ, प्लस थर्ड इक्वेशन है हमारे पास टू सी अपॉन are, तो टू सी अपॉन are लिखेंगे और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम पी माइनस क्यू के साथ, ठीक है, is equal to right hand side. अब राइट हैंड साइड क्या था हमारे पास देखो यहाँ पर two A plus P minus one into D, तो ये चीज लिख देंगे कंप्लीट ब्रैकेट में two A plus P minus one into D, ठीक है, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे क्यू माइनस आर के साथ, प्लस सेकेंड इक्वेशन है हमारे पास two A plus Q minus one into D, तो सेम सेकेंड इक्वेशन लिखेंगे टू ए ब्रैकेट में आएगा two A plus Q minus one into D और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे आर माइनस पी के साथ, ठीक है। सेम इसी तरह थर्ड इक्वेशन है हमारे पास plus two A plus R minus one into D, तो इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे two A plus R minus one into D और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम पी माइनस क्यू के साथ, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड ये चीज है, राइट हैंड साइड ये चीज है। अब देखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इस वाले टर्म से लेफ्ट हैंड साइड से हम कॉमन ले सकते हैं two A upon P Q minus R, two यहाँ भी है फर्स्ट टर्म में, सेकेंड टर्म में भी टू है, देन थर्ड टर्म में भी टू है, तो टू हम कॉमन ले लेंगे। ब्रैकेट में क्या आएगा ए अपॉन पी ब्रैकेट में Q minus R plus B upon Q into R minus P plus C upon R bracket में आएगा P minus Q is equal to, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड ये चीज आ गई। अब देखो left hand side, left hand side क्या था, A upon P Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q. तो ये चीज टू हमने कॉमन लिया, ब्रैकेट में यही सेम चीज आई। सेम इसी तरह हमें राइट हैंड साइड को भी सॉल्व करना है। तो is equal to right hand side को आप कैसे सॉल्व करोगे, देखो टू ए इस वाली फर्स्ट टर्म में, टू ए यहाँ भी है, टू ए इस सेकेंड टर्म में भी है, टू ए थर्ड टर्म में भी है। ठीक है, क्वेश्चन लेंथी है, आप क्या करोगे, टू ए कॉमन ले लोगे, ध्यान से करना इसको सॉल्व। ठीक है, टू ए कॉमन लिया तो ब्रैकेट में क्या आएगा हमारे पास, देखो P minus one into D, तो मैंने डी के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगी इसको, तो कितना बन जाएगा ये पी डी माइनस डी, ये चीज आएगी फर्स्ट ब्रैकेट में, और सेकंड इसको मल्टीप्लाई किससे करना था हमें, क्यू माइनस आर से। ठीक है, प्लस सेकंड ब्रैकेट से टू ए हमने कॉमन ले लिया। ठीक है, होल ब्रैकेट इस कंप्लीट से हमने टू ए क्या लिया है, कॉमन लिया है यहाँ पर, तो ब्रैकेट के अंदर कितना आएगा, क्यू को डी से मल्टीप्लाई करेंगे, ये बन जाएगा क्यू डी माइनस डी, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे आर माइनस पी के साथ, प्लस थर्ड इस इक्वेशन से भी टू ए हमने कॉमन ले लिया है। ठीक है, टू ए कॉमन लिया तो ब्रैकेट में कितना आया, R minus one into D, D से मल्टीप्लाई करेंगे आर डी माइनस डी, ये चीज आएगी, और ब्रैकेट में पी माइनस क्यू। ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड को एज इट इज रहने देंगे, राइट हैंड साइड को हम सॉल्व करेंगे, राइट हैंड साइड को। ठीक है, तो कितना आएगा हमारे पास, यहां पर मैं सिर्फ और सिर्फ राइट हैंड साइड को सॉल्व कर रही हूँ, ध्यान रखना ये बात। टू ए हमने कॉमन लिया था, एज इट इज रहने दो इसको, ब्रैकेट में क्या है पी डी माइनस डी, तो क्यू से मल्टीप्लाई करेंगे इस कंप्लीट को एंड are से भी, तो कितना आएगा हमारे पास, देखो इसको हम लिख सकते हैं P D Q minus D Q. अब माइनस are से मल्टीप्लाई करेंगे तब कितना आएगा हमारे पास, माइनस पी डी आर और माइनस इंटू माइनस प्लस बन जाएगा आर डी। सेम नेक्स्ट हम सॉल्व करेंगे, प्लस आर से कंप्लीट मल्टीप्लाई करेंगे क्यू डी माइनस डी को, तो कितना बन जाएगा ये आर क्यू डी, फिर आर से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस डी को तो कितना आएगा माइनस आर डी। ठीक है, फिर माइनस पी से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस पी क्यू डी और माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, प्लस का पी डी। सेम इसी तरह इनको भी मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा plus R D P, then P से मल्टीप्लाई करेंगे डी को minus P D, minus Q से मल्टीप्लाई करेंगे minus R D Q, minus minus plus बन जाएगा Q D, then bracket close.
ठीक है, टू ए हमारे पास कॉमन है तो कितना आएगा? टू ए। अब ब्रैकेट में देखो पी डी क्यू प्लस का है हमारे पास पी डी क्यू और यहाँ पर माइनस का पी क्यू डी है। टर्म्स आगे पीछे हैं, मल्टीपल में आप लिख सकते हो, ठीक है, इसको भी आप पी क्यू डी लिख सकते हो। तो प्लस का और माइनस का क्या हो गया आपस में? कैंसल आउट। माइनस का डी क्यू प्लस का क्यू डी, सेम ही बात है, क्या हो जाएगा? Cancel out. Minus P D R, ये पी डी आर है तो ये प्लस का आर डी पी क्या हो जाएगा? कैंसल आउट। इसी तरह आर डी प्लस का और ये माइनस का आर डी कैंसल आउट, फिर प्लस का आर क्यू डी और ये माइनस का R Q D cancel out, plus का पी डी माइनस का पी डी, सारे के सारे टर्म्स आपस में क्या होगी? कैंसल। ठीक है, तो टू ए ब्रैकेट में कितना आएगा? जीरो। अब देखो लेफ्ट हैंड साइड क्या था हमारे पास? टू इंटू ब्रैकेट में क्या था? A upon P Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q is equal to two A into zero करेंगे तो कितना आता है? जीरो। अब यहाँ से हम टू को राइट हैंड साइड लेकर जाएँगे तो जीरो के अपॉन में आएगा। क्या रहा रिमेनिंग हमारे पास? A upon P Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q is equal to zero upon two, और ये क्या आता है? जीरो ही, नॉट डिफाइन. ठीक है, तो therefore A upon P bracket में Q minus R plus B upon Q bracket में R minus P plus C upon R P minus Q is equal to zero. तो ये आपने प्रूव कर लिया, यही चीज हमें क्वेश्चन में शो करनी थी। ठीक है, A upon P into Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q is equal to zero, ये चीज हमें शो करनी थी, तो ये चीज हमने शो कर ली। ठीक है स्टूडेंट्स।